मैं कहूँगी जय श्री राम के नारे लगाना गलत नहीं है। मैं खुद हिंदू हूँ, जय श्री राम कहना गलत नहीं है, पर यह नारा देना तब गलत हो जाता है जब आप किसी एक धर्म को उस नारे को, अधर्म को टारगेट करने के लिए उस नारे का इस्तेमाल करते हैं। क्यों आप किसी धर्म को नीचा दिखाने के लिए जय श्री राम के नारे लगाते हैं? हमें बचपन से ये सिखाया गया है कि हर धर्म बराबर है, हर धर्म को एक सम्मान दो, उस धर्म को भी उतना ही मानो जितना आप खुद के धर्म को मानते हो। कि हिजाब का जो मुद्दा है आ, हमारे देश में ये काफ़ी दिनों से चल रहा था। चूँकि मैं आ, इन इन दिनों में आपको पता है कि भारत में इलेक्शंस हैं तो मैं वहाँ ज़्यादा बिज़ी थी, आ, तो मैं वक्त नहीं दे पा रही थी आ, उस खबर को ज़्यादा पढ़ने में, उस खबर से ज़्यादा जुड़ने में। आ, तो कल आ, हम ट्विटर पर आ, कुछ चेक कर रहे थे, आ, कुछ चीज़ों को लेकर हम बातचीत कर रहे थे, आ, तो जिनके साथ मैं काम करती हूँ वो मेरे पास आए और उन्होंने मुझे बोला कि आ, तुमने पढ़ा कि हिजाब का जो मुद्दा है वो काफ़ी ज़्यादा ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा है। तो मैंने देखा उस वीडियो के बारे में और जब उस वीडियो को मैंने देखा आ, तो मेरे जहन में केवल एक सवाल आया कि यार अगर एक लड़की हिजाब पहनती है तो उस पर इतना विरोध क्यों? क्यों आखिर एक लड़की का रास्ता रोका जा रहा है? इतने सारे लड़के भगवा गमछा पहनकर उस लड़की का रास्ता रोक रहे हैं। मेरे जहन में केवल एक बात आई कि क्यों ना मैं एक वीडियो बनाकर उन सभी लोगों को एक संदेश दूं आ, कि हिजाब पर इतना ज़्यादा विरोध क्यों? अगर कोई लड़की हिजाब पहनती है तो ये उसकी अपनी पर्सनल चॉइस है। आप क्या पहनते हैं, आप क्या नहीं पहनते हैं, ये आपका अपना व्यक्तिगत मामला है। मुझे लगता है कि उनको बचपन से ये सिखाया गया है और कई बार मैंने ये भी सुना है उन लड़कियों के मुंह से कि अगर उनको आ, कोई परेशानी नहीं है हिजाब पहनने में तो हम कौन होते हैं उस पर सवाल खड़े करने में। वो वीडियो बनाने से पहले तो मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि वो वीडियो इतनी वायरल हो जाएगी, लोग उसको इतना पसंद करेंगे। पर मैं आपको सच बताऊं तो उस पूरी वीडियो में आ, मेरी खुद की राय थी, मुझे ऐसा लगता है कि मुझे लगा था कि मुझे उस पर बोलना चाहिए, तो मैंने सामने से आकर उस वीडियो पर बात की और आ, जो भी राय थी मेरे जहन में जो आया वो सब राय मैंने पूरी आवाम, पूरी जनता के सामने रखा। मैं कहूंगी जय श्री राम के नारे लगाना गलत नहीं है। मैं खुद हिंदू हूं, जय श्री राम कहना गलत नहीं है, पर यह नारा देना तब गलत हो जाता है जब आप किसी एक धर्म को उस नारे को, अधर्म को टारगेट करने के लिए उस नारे का इस्तेमाल करते हैं। क्यों आप किसी धर्म को नीचा दिखाने के लिए जय श्री राम के नारे लगाते हैं? हमें बचपन से ये सिखाया गया है कि हर धर्म बराबर है, हर धर्म को एक सम्मान दो, उस धर्म को भी उतना ही मानो जितना आप खुद के धर्म को मानते हो। आपने बात की कि भारत में मुसलमानों के साथ मॉब लिंचिंग होती है, तो मुझे लगता है कि ये बहुत गलत है। अगर हिंदुओं के साथ मॉब लिंचिंग है तो भी गलत है, अगर मुसलमानों के साथ है तो भी वो उतना ही गलत है। कुछ हिंदू लोग बार बार ऐसी हरकतें करते हैं जो कहीं ना कहीं हम पर भी सवाल उठाते हैं। मैं भी तो खुद हिंदू हूँ, मेरा मेरे पूरे परिवार के जो लोग हैं उन्होंने, मेरे माँ बाप ने, अगर मैं बात करूं तो मेरे माता पिता ने कभी मुझे ये परवरिश नहीं दी कि आप अपने धर्म को ऊपर रखो और दूसरे धर्म को नीचे। मुझे लगता है कि मुझे ऐसी शिक्षा दी गई है कि तुम्हारे लिए हर धर्म बराबर है। मैं उन हिंदू लोगों पर सवाल नहीं खड़ा करती कि आप क्यों, अब मैं उन सभी हिंदुओं को टारगेट नहीं करती, मैं कुछ उन हिंदू लोगों को टारगेट करती हूँ जो बार-बार मुसलमानों को कहीं ना कहीं नीचा दिखाते हैं। मैंने ऐसे कई वाक्य अपने जीवन में देखे हैं जहाँ मुझे लगता है कि हाँ, सही में उन्हें टारगेट किया जाता है, चाहे हिजाब का मुद्दा हो या फिर किसी और का मुद्दा हो। मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप अपने धर्म को मानते हैं तो दूसरे धर्म को भी उतना ही मानिए, उतनी ही इज्जत उस धर्म को भी दीजिए। आप हिंदुस्तान एक ऐसा देश है जहां हर धर्म के लोग हैं, जहां हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पारसी सभी धर्म के लोग हमारे हिंदुस्तान में हैं और मुझे ऐसा लगता है कि हर धर्म की उतनी ही इज्जत है जितनी हिंदू की है, मुसलमान की है और बाकी धर्मों की है। पर कुछ ऐसे लोग हैं जो सच में किसी एक धर्म को बार-बार टारगेट करते हैं। मेरा उन सभी लोगों को लेकर एक क्या कहते हैं, एक राय है कि यार आप क्यों बार-बार एक ही धर्म को टारगेट करते हो। आपका धर्म अगर ऊंचा है तो दूसरे का भी धर्म उतना ही ऊंचा है। किसी का धर्म छोटा या बड़ा नहीं होता। हमारा जो संवैधानिक अधिकार है ये हमें नहीं सिखाता कि आप मुस्लिम को नीचा दिखाओ, हिंदुओं को ऊपर दिखाओ। अचानक से मैं ट्विटर चला रही थी तो मुझे दिखा कि हिजाब का मुद्दा जो है काफ़ी तूल पकड़ रहा है। वहाँ एक वीडियो हिजाब में एक लड़की की जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही थी, जहाँ कुछ लड़के थे भगवा गमछा पहनकर उस लड़की का रास्ता रोकते हैं, तो वो लड़की जवाब में अल्लाह अकबर का नारा लगाती है। और मैंने देखा कई लोग जो हैं उन्होंने सोशल मीडिया पर अपनी राय रखी, लोगों ने उस वीडियो को खूब पसंद किया, उस लड़की को खूब वाहवाही मिली। आ, तो मुझे ऐसा लगा कि यार आ, क्यों ना मैं भी उस पर अपनी राय रखूं, उस मुद्दे पर बातचीत करूं। आ, तो मैं पहले आपको बता दूं आ, कि जब ये वीडियो हमने बनाया तो हम में से किसी को ये अंदाज़ा नहीं था कि इस वीडियो को इतना पसंद किया जाएगा। आ, हमें हिंदुस्तान की आवाम से आ, पूरे देश विदेश से जो लोग हैं वो मुझे मैसेज कर रहे हैं, मेरे इस वीडियो को इतना पसंद कर रहे हैं।
तो मैं आपको बता दूं, आ, उस वक्त मेरे जहन में एक बार भी ये नहीं आया कि अगर इस वीडियो पर मैं अपनी राय रखूंगी आ, तो मैं गलत नज़र आऊंगी, आ, क्योंकि मैं हिंदू हूं, मैं मुस्लिम लोगों के खिलाफ आवाज़ नहीं उठा सकती, या मैंने वो वीडियो इसलिए नहीं बनाया था क्योंकि मुझे फेमस होना था, आ, मुझे आ, लोगों की तारीफ़ें सुननी थी। वो वीडियो मैंने इसलिए बनाया था क्योंकि वो मेरी एक अपनी व्यक्तिगत राय थी। मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह से उस लड़की ने साहस दिखाया, उस लड़की का जज्बा कहीं ना कहीं मुझे छू गया और मुझे लगा कि क्यों ना मैं अपनी राय उस पर रखूं, और इसलिए उस वीडियो को मैंने बनाया, अपनी राय जनता तक पहुंचाई और उस वीडियो को आपकी आवाम ने, मेरी देश की आवाम ने खूब पसंद किया। उसके मैं खुद हिंदू हूँ, जय श्री राम कहना गलत नहीं है, पर ये नारा देना तब गलत हो जाता है जब आप किसी एक धर्म को उस नारे को, धर्म को टारगेट करने के लिए उस नारे का इस्तेमाल करते हैं। क्यों आप किसी धर्म को नीचा दिखाने के लिए जय श्री राम के नारे लगाते हैं? हमें बचपन से ये सिखाया गया है कि हर धर्म बराबर है, हर धर्म को एक सम्मान दो, उस धर्म को भी उतना ही मानो जितना आप खुद के धर्म को मानते हो।